नमस्कार दोस्तों राधे राधे कैसे आप सभी आशा करती हूँ आप लोग बहुत ठीक होंगे बहुत खुश होंगे और जलमाश्ट में अपने घर में बहुत अच्छे से सेलिब्रेट कर रहे होंगे काना जी बैठे हुए हैं यहाँ पर और मेरे काना सुबह से तयार हुए बैठे हैं और अभी शाम के बज़े हुए हैं पांच और मुझे बनानी है अब मतलब खाना बनाना है भोग की तयारी करनी है ऐसे तो काफी टाइम है लेकिन उसके बीच में भी बहुत सारी चिज्जे ह जो करनी है क्योंकि सजावट भी करनी है क्योंकि मैंने अभी तक कुछ नहीं किया सुबह के टाइम किया ता फिर उदर चले गए तक क्योंकि मम्मी आ रही थी सास आई हुई है और रूची और अनुज भाया गए थे गाउं में तो इस वज़े से फिर उदर टाइम लग गया आके थोड़ा वह तोर जो साफ सफाई सा करने का काम ता वह किया तो अब मैं लगरी हूं फाइनली अपने काम पर भोग बनाने की तयारी पर तो आपने देखा था कि मैंने जो है कल यह लड़ू बना दिये तो वह है धनिये का पाग यह है बेसन के लड़ू इनका घी जम ग अब बना रही हूं अब यह रगद मैंने साख क्या हुआ था तो मैं देखने हूं फिर बाद में तो जी यह ले आए हैं कुछ मतलब भोग का सामान ले गया हैं बखी फूजा पार्ट वगरा जो भी करनी है इसके बाद ही करेंगे तो मैं बना रही हूं अभी बनाँगी मैं मीठे चावल, हल्वा, सुजी का हल्वा, खीर बनाँगी, ड्राइफ्रूट वाली खीर बनाँगी, आलू की सबजी, सुख्षी मतलब हलके से रसेगी, पूरी और क्या बनाँगी? बस बस हो, पूरी है, जाता है ना? खाने में मतलब काना जी के लिए तो जितना मंजी बना तो फिलहाल मैं लगती हूँ अपने काम पे मिठे से में शुरू करूँगी, हल्वा बनाँगी पहले और उसके बाद फिर करूँगी मैं, तो जी काना जी का नाम लेके लगते हैं अपने काम पे, आप वीडियो में लाश तक जरूर बने रहिए, और वीडियो अच्छा लगती हैं, मैंने पहले जुझए शुर बनाजरे ने पहले जो पैले योयो कपड़े में लाश ख्रयों से चांटना एमान से के लिए आञे सराइज muchos बनाजाएं कर रहे हैं बनाज को बनाज दो बना看व पर रग यह का टाइम ने लगता, तो फाइनली यह बना रहे हैं, इ पिर आपको दिखाँगी कि ये बनगे कैसे लग रहे हैं तो जी चलिए मैं अपने काम पर लगती हूँ ये लगे हैं अपने काम पर देखे एक आना जी के भोग की तयारी मैं कर रही हूं शुरू और सबसे पहले तो ये जो सामान लेके आए हैं भोग के लिए वो में रख है तो सबसे पहले मुझे बनाना है मिठे चावल और हल्वा तो उसी के लिए क्या कर दियू हूं मैं यहाँ पर थोड़ी से मैं जो सामान है मतलब ड्राइफ रूट है क्योंकि जो मिठे चावल बनते हैं उनको कहते तो कुछ और हैं लेकिन मुझे नाम नहीं पता लेकिन मैं तो मिठे चावल ही बताती हूँ तो यहाँ पर मैंने उसके लिए कुछ ड्राइफ रूट लिये हैं घी का तड़का लगेगा जीरा डाल दिया है और साथ में जो मैंने ड्राइफ रूट लिये हैं उनको मैं जीरे के साथ हलका सा भून दूगी ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे किसी भी चीज में तो हलका सा भून दूगी उसके बाद ही मैंने चावल भिगो के रखे थे तो मैं बताओं मैं किसी भी चीज को ज्यादातर मेजर करके नहीं बनाती हूँ सिर्फ आइडिये से बनाती हूँ तो जितना भी मुझे हलवा बनाना है क्योंकि इस बहुत सारी चीज्जे बन जाती है तो थोड़ा-थोड़ा सा ही फिर मैं बनाती हूँ सारा और भगवान की किरपा ऐसी है कि जतना मर्जी मैं थोड़ा करके बना लू उसमें भी होता है कि बच जाता है बहुती तो देखिए बस यहां पे अब मैं सूजी को भून लोगी सूजी होगी है गॉल्डन ब््लाउन सी और मैं इसमें डाल दूगे पानी तो पानी जो है वो मिढ़ा नहीं है मैं मिढ़ा पानी नहीं पकाते है आप लोगों को भी पता हैęt तो मैं फिका ही पानी करती हूं तो इसका मुझे यह कि मेजर करने की जुरूत नहीं पड़ती जितने टिकवायर होती है उतना पानी डाली है फिर अपने जितना आपने बेसन लिया है या सूजी वग्यारा जो लिया है उसी इसाब से फिर आप अपना मिठ्था डाल दीजे कम कि जब तक हम इनका भोग लगाते हैं तो यह बहुत ही ड्राई हो जाता है और इसके बावजूद भी बहुत ड्राई हो गया था इतना लूज रखने के बाद भी तो जी देखें अब जो है मुझे बनानी है मकाने वाली खीर तो उसके लिए मैंने यहां पे एक सवा किलो के लगबग एक किलो के लगबग मैंने दूद लिया है क्योंकि जैसा मैंने बताया ज्यादा मैं नहीं बनाऊंगी तो दूद उबल जाएगा जब तक तो इधर देखे हमारे जो मीठे चावल है वो भी बनके बिलकुल रेडी होगे हैं उनको मैं निकाल दूगी और मैंने एक अधर में हैंडल करना मुश्किल हो जता है काम बढ़ जाता है उनको साफ करने का तो इसलिए बस मैंने एक ही कड़ाई और एक ही कुकर का इस्तमाल करके सारी चिज्जे बना दिया हैं तो यहां पर मैंने मखाने की खीर बना रही हुए दर में ड्राइफ रूट वाली तो उ देखिए यहां पर हलका सा ही मैंने इनको आच वो मनलब गुमाया है जादानी तो यहां पर यह हो गए हैं और इनको मैं डाल दूंगी तो यहां पर ड्राइफ रूट के साथ मैंने थोड़ा सा जो है मिल्क पावडर लिया है दो चमच के लगबग यह शायद होगा तो खानों की तो यहां पर अभी मैं बना रही हूँ आटे का परसाद यानि के कसार तो थोड़ा सा घी लिया है आटा ले लिया है मैंने और इसको मैं भून लूँगी हलकी हलकी सी आच में लब मीडियम क्योंकि मेरी जो कड़ाई है यह हैवी बोटम की है भारी कड़ाई है तो तो मैं अगर तेज आज पर भी कर लेती हूं तो भी कोई मुझे खास प्रोब्लम नहीं होती लेकिन फिर भी मैं इसको मीडियम टू हाई रखती हूं दुनों के बीच का तो यहां पर देखिए हमारा जो आटा है वो अच्छे से भुन गया है बहुत ही अच्छी सी खुश्बू इससे आने लगती है और जब यह थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे मिठा और मिठे में आप इसमें शक्कर गुड़ी वगएरा भी कुछ डाल सकते हैं की अच्छा है मैंने यहां पे जो बुरा होता है यानि के पाउडर शुगर वो डाल ली है और कुछ ड्राइफरूट डाल दे है थोड़ा सा नारियल का बुरादर डाल दे है तो हमारा ये वाला परशाद भी हो गया है रेडी और अब इसको भी मैं निकाल दूँगी इसमें से क्योंकि मुझे अभी और भी कुछ बनाना है तो देखिए यहां पे एक ये कड़ाई का इस्तुमाल करके मैंने दो तीन चिज़े तो बना ली है और इधर हमारी जो खीर है वो भी पकगी है तो उसमें मैंने डाल दी है चिन्नी टेस्ट की अकॉर्डिंग तो इसको भी भी मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी जिससे की अच्छे से पक जाए तो यहाँ पर मुझे खाने में मतलब नमक में जो है वो बनानी है सबजी आलू की सुखे आलू से मतलब सुखे क्या रसे से के आलू मैं बनाऊंगी तो यहाँ पर वोई मैं ले रही हूँ और लेसन प्याज का तड़का नहीं लगेगा बिल्कुल भी आज कोई भी मैंने ऐसी चीज इस्तमाल नहीं की है कुछ मुझे बता रहे थी कमेंट में कि गोंद का जो इस्तमाल है वो नहीं होता काना जी के भोग में तो जी मुझे नहीं पता थी वो चीज तो उसके लिए मैं शमा चयांगी और मैं हमेशा जब भी मैं कुछ भी काम करती हूँ भगवान जी के उससे तो मैं हमेशा पहले यही बोलती हूँ मैंने का भगवान मैं अपनी तरफ से पूरी शरदा से कर रही हूँ मन से कर रही हूँ लेकिन अगर कहीं भी भूल चूक हो जाए या कमी रह जाए तो उसको शमा कर देना क्योंकि देखे हमें सारी चिज़े नहीं पता होती हमेशा कुछ पता होने से पता होती है और कुछ होती है तो खेर देखे खीर बन गिया हमारी अब जो है मुझे लगाना है आलो की सबजी में तड़का तो यहां पे मैंने नमक, मिर्च, धनिया, पाउडर, जीरा, पाउडर, गरम, मसाला और देगी, लाल मिर्च इन सब को ले लिया है और इनको मैं घोल दूँगी तो इसका मैंने मसाले जो एड़ किया है गरम, मसाला वगएरा सारी चीज तो इन से जो सबजी में टेष्ट आएगा वो ऐसा आएगा जैसे खड़े मसालो का तड़का लगता है ना वैसा तो यहां पे मैंने जीरा, धनिया और चौकी मिच डाल दिया उसके बाद जो मसालो का गोल तैयार किया था वो डाल दिया और एक टमाटर जो है वो मैंने बारीक मनलब बिल्कूल उसका पेश्ट साही बना लिया था वो डाल दिया है तो अब इसको मैं पका दूँगी मसालो का अच्छी तरह और जब मसाले पक जाएंगे तो आलू डालके थोड़ा सा पानी डालके मैं इसको छोड़ दूँगी पकने के लिए मैंनलब इसमें चार-पांच सिट्टी लगेगी तो ये बराबर हो जाएगा जब तक सबजी बनती है तब तक मैं आटा लगा लेगती हूँ और तक क्योंकि आटा भी सोफ्ट हो जाएगा जब तक मैं इसको करूँगी तो देखें याँ पर प्यूर हुई मुझे कुछ पूछ रही है और मैं साड़ी पांच बजे के लगबग या साएग छे बजे के लगबग कीचन में आगी थी और ये साड़ी चीज्ये बनाने में मुझे कम से कम आट सबा आट बज गे थे लेकिन उसके बावजूद भी ये था कि मुझे थकान महसूस नहीं हो रही थी शायद मैं खुश इतनी थी कि मुझे थकान महसूस नहीं हुई या बाके बिहारी की करपा मुझे इतनी है कि मैं थकी नी और मैं सही में बताऊं भगवान से डर के कहती हूँ मैं खुद को बहुत खुश नसीब मानती हूँ कि मांके बिहारी जी हमारे पास है मैं ये नहीं कहती कि मैं उनकी बहुत अच्छे से सेवा कर लेती हूँ जितनी भी होती है जैसे भी होती है वसी मैं कर लेती हूँ लेकिन उसके बाद भी उनकी किरपा मेरे उपर इतनी है मेरे घर के उपर, परिवार के उपर कि मैए शब्दों में बयान नहीं कर सकती तो इसलिए हमारा भी बनता है कि जब वो हम पर इतनी करपा करते हैं इतनी महर करते हैं तो अगर हम भी उनके लिए कुछ कर ले इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी और ये भी नहीं है कि ये रोज रोज आता है साल में एक बार एक तोहार आता है तो उसको अगर खुश होके मना ले पुले दिल से मना ले तो बहुत अच्छा लगता है तो ये देखे जी मैं तो अपने लड़ू गोपाल के लिए बना रही हूं सारी चिज़े और मैं सही में बता हूं जो मैंने बनाना शुरू किया था तो मुझे ये था कि मैं एक दो चीज ही बनाऊंगी सोचा बहुत कुछ था लेकिन फिर भी उसके हिसाब से मैं इतना नहीं कर पाई जितना मैंने सोचा था लेकिन फिर भी ये होता गया कि मुझे यह नहीं खुद पता लगा कि जितनी भी चिज़े मैंने बनाई है कि वो बन कितनी देर में गई मुझे टाइम का सच में आइडिया नहीं लगा तो मैं सच में मुझे लगता है कहते हैं ना कि भगवान की किरप होती है पता लगता है कि वो है या कुछ भी तो मुझे हमेशा महसूस होता है कि नहीं बांके भिहारी जो है लड़ू गोपाल जो है काना जी है उनकी किरप दरश्टी है तो हमेशा बहुत मुश्किल मुश्किल टाइम मैंने देखा है फिलहा तो मैंने बहुत मनलब क्रिटिकल टाइम आप समझ लीजिए फेस किया है वो टाइम भी मैंने देखा है जब मन में वो चिज़ आती है जो आनी नी चाहिए लेकिन मुझे हमेशा लगता है कि बांके बिहारी की किरपा थी कि जो उस टाइम से निकल के हम निकल के आगे मैं निक लोगों के सामने हूँ और मैं खुद को मनलब मैं कहूं तो मैं खुद को बहुत ही स्ट्रोंग फिल करती हूँ इस टाइम पे हला कि मैं हूँ नहीं इतनी destacती हूँ लेकिन मेरा यह रहता है कि जब भी मैं उनके बारे में बात करती हूँ तो पता ही नहीं लगता कि टाइम कब निकल जाता है या क्या होता है उनके बारे में जितनी बत्ते में करूँ उतनी थोड़ी है और कभी भी ऐसा हो कि अगर आप मेरे घर की तरफ आ रहे हैं या मेरे घर में आ रहे हैं तो कभी आपको ऐसा नहीं होगा कि आपको यहाँ पे मेरे कानाजी के भजन सुनने को ना मिले क्योंकि मैं जितना भी काम करती हूँ हमेशा कीचन में कर रही हूँ मैं कुछ भी काम कर रही हूँ मेरे आसपास हमेशा काना जी का नाम गूंजता रहता है, मैं हमेशा उनके भजन सुनती हुई काम करती हूँ और बहुत रिलैक्स मिलता है, तो जी बस मेरी तो यह इच्छ है कि जैसे भगवान ने मेरे उपर अपने किरपा द्रश्टी बनाए रखी है, आप सब के उपर भी और जिनके जो भी कश्ट है, वो सारे बांके बियारी दूरगर दें, तो जी सारा भोग तयार हो गया, ताइम बजगे है, पूरे साड़े आठ बज़रे, और मैं साड़े पांच को ने छे बज़े के करीब शायद लगी थी, तो चले खेर कोई नी, लेकिन यह है कि सारा जो खाना पीना है, वो तयार हो गया, जो मंगाने का तो मंगा ले, तो चलिए मैं फुटाफट से आपको दिखा देती हूं कि मैंने बना क्या क्या लिया है, आज और कल में, तो यहां पे वही पाग है, जो मेवे वाला पाग है, वो है यह, उसके बाद, यहां पे है मखाने की जो खीर होती है, वो ड्राइप्रूट वाली, यहां पे है आलू की सबजी, और जी, यह है जो अट्टे का परसाद है, यानी के खसाद, यहां पे है सुजी का हलवा, यह है बेसन के लटू, यह है धनिये का पाग, जो धनिये का होता है पाग वो है, और यहां पे है मिठे च और वहान बॉरिया महावै पनी तरफ से जितना मेरे सबन सकता था तौना में बना लेगा वैसे तो यह जितना मर्जी कर लो तना ही कम है वाक्ती जो फलकुरूट है मनलभ मिठाई वगेरा जो मंघवाई हुए है वह भी है और भी भी चीज़े बहुत बहुत सारी चीज़े है जो भी रखी जाएंगे जब उनको भोग लगेगा तो जी अभी 8 बचे है जैसा कि आज़ाऊ जासा की बहुत टाइम है जाना जी का जो क्लान शीन कर्वाने में नहों का जुनमदीन मनाने में लग जुन अब जाकर आपड़ी खराब होगी थी तुछ दवाई वगेरा दिलाने अब तब से भाग महीं लगए समान वगेरा कुछ ना कुछ छूटी जाता है तो अब चाके निका ताइम लग रहाए तो फिरोग डाल लगी चाहिए अब ताइम नहीं है तो को ताइम लग जागे इनक तो असल में जित ठक जाएं ये फिस सुबह सो सारा दिन जितना भी बाग दोड़ काम है सारा बस यही धर सब दर सब दर सब दर सब दर सब दर यही काम रहा सारा दिन का आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा हमारे तोर तरीके रितिरिवाज कैसे हम अपने कानजी को पूझते हैं कैसे उनका जनम दिन मनाते हैं या कैसे क्या करते हैं तो इस वीडियो में एड़ करोंगे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो जी चले बस फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ आप लोग अपना बहुत ध्यान रखिए खुश रहिए स्वस्त रहिए बागी प्यारी सब पर अपने गरपा दरश्टी बनाए रखे तो जी बोलिए रादे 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 नंद गया अनंद भयो जयक्त नहीं अला बाई बाई बाई